युक्रेन और पस्चिम एशिया में चल रहे संगर्ष हम दोनों के लिए चिंता के विशे हैं भारत का हमेशा मत रहा है कि युद्ध से समस्याओं का समाधान नहीं हो सकता शांती की बहाली के लिए भारत हर संभव योगदान देने के लिए तयार है साथियों रक्षा और सुरक्षा क्षेत्रों में बढ़ता सयोग हमारे गहरे आपसी विश्वास का प्रतीख है classified information के exchange पर बनी सहमती इस दिशा में एक नया कदम है आज संपन्य की गई mutual legal assistance treaty से आतंकवात और अलगाववदी तत्वों से निपटने में हमारे साज्वा प्रयास ससक्त होंगे green and sustainable growth के साजा commitment पर दोनों देश निरंतर कारियरत है आज हमारी green और sustainable development partnership को आगे बढ़ाते हुए हमने green urban mobility partnership के दूसरे चरण पर सहमती बनाई है और green hydrogen road में भी launch किया है साथियो युक्रेन और पस्चिम एशिया में चल रहे संगर्ष हम दोनों के लिए चिंता के विशय है भारत का हमेशा मत रहा है कि युद्ध से समस्याओं का समाधान नहीं हो सकता और शांती की बहाली के लिए भारत हर संभव योगदान देने के लिए तयार है इंडो प्रसिफिक शेत्र में अंतराष्टिय कानूनों के तहत फ्रीडम अप निविगेशन और रूल अफ गलोग सुनिचित करने पर हम दोनों एकमत है हम इस बात पर भी सहमत है कि बीसवी सदी में बनाए गए गलोबल फॉरम 21 वी सदी की चुनोतियों से निपटने में सक्षम नहीं है UN Security Council सहीत अन्य Multilateral Institutions में reforms की आवशकता है भारत और जर्मनी इस दिशा में सक्रिय रूप से सहयोग करते रहेंगे साथियों People to People Connect हमारे सम्हंदों का एहम स्तम्भ है आज हमने Skilling और Vocational Education में मिलकर काम करने का निर्णे लिया है IIT Chennai और Dress Day विश्व विद्याले में भी समझोता संपन्द हुआ है जिससे हमारे Students Dual Degree का लाप उठा पाएंगे ZNews